आखर बांगलादेश में देखते ही देखते ऐसा क्या हुआ कि शेक हसीना सरकार को स्तीफा देना पड़ा और भारत में शरण लेनी पड़ी दावा किया जा रहा है कि बांगलादेश में बगावत के जो शोले उठे उसके पीछे तीन किरदार हैं इन तीनों ने मिलकर बांगलादेश की सियासत में भूचाल ला दिया कौन है वो तीनों देखे इस रेपोर्ट में बांगलादेश में किसने भड़काई बगावत किया किसके इशारे पर बांगलादेश में उग्र हुआ अंदोलर कौन है बांगलादेश में आकोश की लहर का मूस्टर बॉय यह जलते हुए बांगलादेश के तस्वीरे हैं यह उस बांगलादेश के तस्वीरे हैं जहां आरक्षन की आग में शेख हसीना की राजनीति कातीत और वर्तमान जलकर राख होगी यह उस बांगलादेश के तस्वीरे हैं जहां आंदोलन के भवर ने पूरे सिस्टम को लील लेकिन सवाल यही है क्या कर बांगला देश में मचे इस आहाकार के पीछे कौन है किसके शारे पर बांगला देश में ऐसी सत्ता विरोधी लहराई कि शेक हसीना का राजनीतिक करियर उसमें तवा हो गया इन सवालों के जवाब तीन किर्दारों के इर्दगर्द गूमते हैं नाहे देशलाम, आसिफ महमूर और अबूबकर ठाका यूनिवर्सिटी के ये वो तीन चात्र हैं जिन्नोंने बांगला देश में इतना बड़ा अंदोलन खड़ा कर दिया कि शेख हसीना को इस तीफा देकर और देश छोड़ कर जाना पड़ा जनकारी के मुताबिक तीनों चात्र सामाने घरों से आते हैं इनका कोई राजनेतिक बैक्ग्राउंड भी नहीं है ये तीनों चात्र इस से पहले तक कुछ छोटे मुटे परदर्शनों का हिस्सा रहे हैं लेकिन दावा क्या जा रहा है कि आरक्षन की आग ने इनके अंदर इतना अकोश भर दिया कि ये बांगला देश के सत्ता से ही टकरा गये रही सही कसर सरकार में पूरी कर दी इनके खिलाफ कारवाय की गई इन्हें प्रताडित किया गया जिससे लोगों का घुस्सा बढ़ता चला गया जानकारी के मताबिक बात इसी साल उन्नीज जुलाई की है जब मुहम्मद नाहिद इसलाम को पुलिस उठा कर ले गई आरोप लगाया गया कि नाहिद के साथ मारपीट की गई नाहिद के हाथों पैरों और कंधों पर चोड के निशान थे नाहिद ने बताया सादे कपड़ों में कुछ लोग आये थे मुझे मेरे दोस्त के घर से उठाया गया मेरे साथ मारपीट की गई जब मेरी आँखे खुली तो मैंने खुद को सड़क के किनारे पड़ा पाया उस वक्त मेरी आँखों पर पट्टी बढ़ी हुई दावा तो ये भी किया जा रहा है कि जब नाहिद की माँ और उसके पिता ने अपने बेटे का पता जानने के लिए डिटेक्टिव ब्रांच से संपर किया तो वहाँ भी उन्हें नाहिद के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई लेकिन कहानी यहीं तक नहीं थी 26 जुलाई को ये घटना फिर हुई जब नाहिद इसलाम, आसिफ महमूद और आबो बकर को पुलिस की जिटेक्टिव विंग ने एक अस्पताल से उठा लिया तब पुलिस ने बताया कि तीनों को सुरक्षा कारणों से हिरासत में लिया गया है मीडिया रिपोर्ट्स के बताबेक नाहिद को लोहे की जड़ों से पीटा गया जबकि आसिफ को एक इंजेक्षन दिया गया जिससे वो कई दिनों तक बेहोश रहा बताया जा रहा है कि तीनों चात्रों के साथ हुई इसी प्रताणना ने आंदोलन को ऐसी दिशा दी कि देखते ही देखते आंदोलन का रोग बदल गया और शेख हसीना सरकार को इस्तीफा देना पड़ा